नमस्कार दोस्तों, डॉक्टर्स टॉक की हमारी इस खास सीरीज में आप सभी का स्वागत करने के लिए एक बार फिर से मैं नमिता सचदेव हाजिर हूं। और हमेशा जिस तरह से अपने प्रोग्राम में हम बात करते हैं लेप्रोस्कोपिक सर्जरी के बारे में, उसके एडवांटेजेस के बारे में आपको बताते हैं, कितनी सेफ ये होती है ये आपको बताते हैं, और साथ ही साथ क्या-क्या एडवांस इसमें आ चुका है वो भी आपको बताते हैं। तो आज इसके एक और एडवांस टेक्निक यानी रोबोटिक सर्जरी के बारे में आज हम आपको बताएंगे। ये एक्चुअली क्या होती है और कैसे रोबोटिक सर्जरी को परफॉर्म किया जाता है, कितने अस्पतालों में अवेलेबल है और कैसे धीरे-धीरे करके आगे बढ़ रही है। आइए इस बारे में खास बातचीत करते हैं हमेशा की तरह देश के जाने माने laparoscopic surgeon doctor R K Mishra से और साथ ही साथ हमारे बहुत खास expert doctor J S Chauhan ji से। आपका बहुत बहुत स्वागत सर स्टूडियो में।
नमस्कार।
और आपका भी बहुत बहुत स्वागत। डॉक्टर मिश्रा, सबसे पहले आज जानना चाहूंगी कि रोबोटिक सर्जरी क्या होती है।
रोबोटिक सर्जरी एक एडवांस टेक्निक है जिसमें कि रोबोट सर्जरी करता है और हम लोग रोबोट को कमांड देते हैं।
हाँ। हम्म।
तो it's basically a master slave manipulator, means surgeon patient को टच नहीं करता है, सर्जन रोबोट को पेशेंट के साथ इंगेज करके उसके बाद एक दूसरे कंसोल में चला जाता है और वहाँ उसको थ्री डायमेंशनल एब्डोमिनल ऑर्गन दिखने लगते हैं और उसमें उसका एक कंट्रोलर होता है जिससे कि वो ऑपरेशन करता है और जो भी मूवमेंट उसका हाथ का मूवमेंट आउटसाइड होगा, रोबोट उस मूवमेंट को एब्डोमेन के अंदर ट्रांसलेट कर देता है।
हम्म। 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 अच्छा।
तो it's basically it was developed in NASA, US military ने डेवलप किया था इसको और 2000 में ये इंट्यूटिव सर्जिकल इसको फर्स्ट टाइम जनरल पब्लिक के लिए लाई थी।
hmm. हम्म।
हमारे एम्स में ये 2003 में आया था, All India Institute of Medical Science में फर्स्ट टाइम।
हम्म।
उसके बाद सेकेंड रोबोट पूरे इंडिया में हम लोगों ने World Laparoscopy Hospital में लगाया।
हम्म।
तो ये हम लोगों का इंडिया का सेकेंड रोबोट है और रोबोटिक सर्जरी अभी हम लोग करीब 8-9 साल से कर रहे हैं दिल्ली में और इंडिया में।
हम्म।
अभी फॉर्चुनेटली हमारे इंडिया में करीब करीब 30 रोबोट हैं।
अच्छा।
और उसमें से 50% जो सर्जन हैं वो World Laparoscopy Hospital में हम लोगों द्वारा ट्रेंड हैं, क्योंकि हम लोग रोबोटिक सर्जरी में ट्रेनिंग भी एशिया में एकमात्र इंस्टीट्यूट है जो फेलोशिप दे रहा है World Laparoscopy Hospital में रोबोटिक सर्जरी का।
हम्म। हम्म।
तो रोबोटिक सर्जरी में प्रिसीजन काफ़ी बढ़ जाता है।
अच्छा।
जैसे आप लेप्रोस्कोपी करते हैं तो हमने देखा है ऑपरेशन थिएटर में आप हाथ से करते हैं, तो अगर हाथ में आपका ट्रेमर है या आपका एक्सपीरियंस कम है तो आपका सर्जरी उतना अच्छा रिफ्लेक्ट नहीं होगा।
हम्म।
जैसे अगर हाथ से लिखते हैं अगर आप, तो how much nice you will write depends upon your hand writing.
बिल्कुल सही।
अगर आपका हैंडराइटिंग अच्छा नहीं है या आप अनमने ढंग से लिख रही हैं तो आपका स्क्रिप्ट उतना अच्छा नहीं, दूसरा कोई पढ़ ही नहीं सकता है कि ये लिखा क्या है। लेकिन अगर आप किसी कंप्यूटर से टाइप करती हैं तो उसका प्रिसीजन थोड़ा ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि वो फॉन्ट हमेशा उसी जगह पे उसी तरह से पढ़ेंगे हमेशा।
बिल्कुल।
तो रोबोटिक सर्जरी जितनी भी एडवांस सर्जरी है उसके लिए काफ़ी मददगार है।
हम्म।
जैसे कैंसर की सर्जरी हो या जैसे अमेरिका में रोज़ चार हज़ार एवरी डे चार हज़ार प्रोस्टेटिक कैंसर का सर्जरी रोबोट से होता है।
अच्छा। हम्म, हम्म।
और आपको जान के आश्चर्य होगा कि अमेरिका में हर एक चौथा हॉस्पिटल रोबोटिक सर्जरी कर रहा है अभी।
हम्म। तो उसमें पूरी तरह से इसको अपनाया जा चुका है।
और टोटल, हाँ टोटल पाँच हज़ार रोबोट हैं अमेरिका में, और हमारे कंट्री में केवल तीस, केवल तीस है।
अच्छा। केवल तीस आए, यानी अभी पूरी तरह से इसको अडॉप्ट नहीं किया गया इस टेक्नोलॉजी को।
हाँ, वो भी, वो भी 2010 तक केवल दो था और अब तीस हुआ है।
हम्म। हम्म।
तो उसका कारण ये है कि ये न्यू टेक्नोलॉजी है और ये कॉस्टली है।
हम्म। हम्म, बहुत कॉस्टली होगा
रोबोट का कॉस्ट करीब पंद्रह करोड़ लगता है एक रोबोट, एक रोबोट का कॉस्ट।
एक रोबोट का। हम्म।
और उसमें ट्रेनिंग भी अलग होनी चाहिए।
हम्म।
जैसे हम लोगों ने Harvard medical school Boston USA से ट्रेनिंग लिया और अब इंडिया में ट्रेनिंग अवेलेबल है जो हम लोग भी दे रहे हैं, लेकिन पहले नहीं था क्योंकि रोबोट ही नहीं था तो ट्रेनिंग कैसे होगी, तो ट्रेनिंग कैसे होगी।
हम्म। रोबोट ही नहीं था, सही।
तो रोबोटिक सर्जरी धीरे धीरे अभी जो स्थिति लैप्रोस्कोपी की है वो दस साल के बाद जाके रोबोटिक की हो जाएगी।
हम्म। अच्छा, डॉक्टर चौहान, आपसे भी इस बारे में जानना चाहेंगे कि क्या रोबोटिक सर्जरी पूरी तरह से एक सेफ लेप्रोस्कोपिक एडवांस सर्जरी है या इसमें भी कोई रिस्क इन्वॉल्व हो सकता है?
देखिए, रिस्क तो <clears throat> इसमें भी इन्वॉल्व हो सकता है, पर इसमें जैसे डॉक्टर साहब ने बताया इसमें प्रिसीजन ज़्यादा है because of the three D vision, तो सर्जन का प्रिसीजन ज़्यादा है और सर्जन जो है वो एक चेयर में बैठ के सर्जरी करता है। जो लैप्रोस्कोपिक सर्जन सर्जरी में जो सर्जन के ऊपर स्ट्रेस होता है, खड़े रहना है, उसके कंधों में दर्द हो सकता है, उसके रिस्ट में दर्द हो सकता है, वो सब कोई रोबोटिक सर्जरी में नहीं होता।
टूल्स का भी इस्तेमाल करना है, हाँ। हाँ, हाँ।
इसमें जो सर्जन है वो कंफर्टेबली बैठ के अपना आराम से अपना टाइम लेके वो सर्जरी कर सकता है।
हाँ। हाँ, हाँ।
तो सर्जरी एक बेटर ऑपरेशन कर सकता है इसमें।
लेकिन जिस तरह से आपने कहा डॉक्टर मिश्रा कि ये काफ़ी एक्सपेंसिव है, है ना, तो पूरी तरह से इसको अभी अपनाया नहीं जा चुका है, सिर्फ तीस रोबोट अवेलेबल हैं, तो क्या ये हर किसी के लिए करवाना पॉसिबल है? ऐसा तो नहीं होगा?
ऐसा नहीं है, उसका कारण ये है कि जो इंस्ट्रूमेंट उसमें कंज्यूमेबल्स लगते हैं वो भी इंपोर्ट करना होता है अमेरिका से, तो लैप्रोस्कोपी से कई गुना महंगा हो जाता है।
हम्म, हम्म, हम्म,
जैसे एक हिस्टेक्टोमी अगर लैप्रोस्कोपी से करें तो वो सेवेंटी थाउजेंड तक में हो जाएगा, और अगर उसको अगर रोबोटिक से करें तो वो सीधे दो लाख सत्तर हज़ार तो टू लैख सेवेंटी थाउजेंड तो वो वो ये एक ये प्रॉब्लम है।
हम्म, अच्छा। हाँ।
दूसरा प्रॉब्लम है कि हर एक हॉस्पिटल के पास नहीं है, तो हर एक हॉस्पिटल के पास नहीं है तो पेशेंट का अवेयरनेस भी कम है, पेशेंट को पता ही नहीं है कि हमारा सर्जरी रोबोटिक से हो सकता है।
यस, ये टेक्नोलॉजी नहीं होगा। हाँ। हाँ।
लेकिन अब धीरे धीरे जितने भी बड़े हॉस्पिटल हैं, जैसे दिल्ली में ही करीब सात आठ हॉस्पिटल है, वो जितना भी टर्शियरी केयर हॉस्पिटल है, या तो कॉरपोरेट हो या या गवर्नमेंट के पास कम है।
हाँ। हाँ, हाँ। हम्म, हम्म। हम्म।
गवर्नमेंट के पास अभी केवल एम्स में है।
हम्म, हम्म।
तो गवर्नमेंट क्योंकि नहीं चाहती है कि कि उतना ज़्यादा है। अभी तुरंत कुछ दिन पहले सफदरजंग में दूसरा रोबोट दिल्ली में लगा है।
अच्छा।
हाँ, तो गवर्नमेंट अभी बजट थोड़ा सा कंस्ट्रेन है उसका, लेकिन धीरे धीरे अवेयरनेस बढ़ रहा है और धीरे धीरे पेशेंट खुद डिमांड कर रहे हैं कि हम रोबोटिक करवाएंगे।
हाँ। हाँ। हम्म।
क्योंकि अब जैसे आज से अगर 10 साल 15 साल पहले इंडिया में मर्सिडीज़ बीएमडब्ल्यू डायरेक्ट नहीं इंपोर्ट होके आता था, हाँ बहुत महंगा था, लेकिन अब अब डाउन हो गया, वो बनने लगा इंडिया में।
तो बहुत महंगा था, अब कॉस्ट डाउन हो गया। हम्म।
तो अभी कुछ और कंपनी रोबोट लेके आ रही है, जैसे ट्रांस इंट्रिक्स है और एक दूसरा टाइटन सर्जिकल है, कैनेडियन रोबोट, और कुछ चाइनीज़ कंपनी भी रोबोट लेके आ रही है।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
तो maybe within five to ten year robot का कॉस्ट जो अभी पंद्रह करोड़ है वो एक करोड़ चला जाएगा, और उसके बाद सर्जरी का कॉस्ट लैप्रोस्कोपी इतना हो जाएगा, पंद्रह गुना कम हो जाएगा।
हम्म। पंद्रह गुना कम हो जाएगा। ये एक अच्छी बात है।
ये अच्छी बात है,
तो फिर इसका सक्सेस रेट भी बढ़ता चला जाएगा।
रे, रेट भी बढ़ता जाएगा। अभी पेशेंट एक्सेप्टेंस भी कम है और डॉक्टर जो रोबोटिक नहीं कर रहे हैं वो उसको प्रमोट नहीं करना चाहते हैं।
अच्छा, किस तरह की खास ट्रेनिंग चाहिए डॉक्टर्स को रोबोटिक सर्जरी परफॉर्म करने के लिए?
रोबोटिक सर्जरी परफॉर्म करने के लिए सबसे पहले तो रोबोट को हैंडल कैसे करें, रोबोट कैसे कमांड लेता है, उसका मास्टर स्लेव मैनिपुलेटर कैसे वर्क करता है, फीड कैसे करते हैं, उसको लेमैन टर्म में ऐसे समझें कि जैसे कोई भी वीडियो गेम खेलते हैं आप, तो आप बच्चे अच्छा खेल लेते हैं हम लोगों से, क्योंकि वो उसको प्रैक्टिस करते हैं, तो और वो मास्टर कंट्रोलर पे प्रैक्टिस करते हैं और कार अंदर चलता है।
हम्म। हम्म। या उसमें फीड कैसे करनी है चीज़ें? जी, जी, जी। हाँ, राइट, हाँ जी। प्रैक्टिस करते हैं। हाँ।
उसी तरह से रोबोट में मास्टर कंट्रोलर होता है, तो जिस पे आप ऑपरेशन करते हैं, आप पेशेंट अलग है, रोबोट ऑपरेशन कर रहा है, और आप जो मास्टर कंट्रोलर को हैंडल करेंगे उससे ऑपरेट कर रहे हैं।
हाँ, हाँ। उससे ऑपरेट कर रहे हैं। That's a good thing.
तो हाँ, लेकिन रोबोट में ये है कि ट्रेमर फिल्टर है, अगर हाथ आपके हाथ में ट्रेमर भी है तो उसको फिल्टर कर देगा।
हाँ। अच्छा, जैसे फॉर एग्जांपल?
और जैसे अगर आप लैप्रोस्कोपी करते हैं और कुछ लोग, कुछ सर्जन स्मोकर हैं या कुछ सर्जन को ओल्ड एज है, तो उनका हाथ में थोड़ा ट्रेमर होगा।
हम्म। हम्म। हाँ, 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 हाँ।
अगर अगर ट्रेमर होगा तो आपका इंस्ट्रूमेंट भी ट्रेमर करेगा।
हाँ।
रोबोट चूँकि मशीन है, वो जान रहा है कि ये tremor is not a command, वो उसको फिल्टर कर देगा।
हाँ। अच्छा, ओके, ओके।
जैसे आप हाथ से लिखते हैं तो आपका ट्रेमर होगा तो that will reflect on your handwriting.
हाँ, तो वो ईच एंड एवरी कमांड लेगा, ये कैसे पॉसिबल है? कुछ ऐसा भी तो हो सकता है कि वो कमांड ना अ, कई बार पकड़ पाए कुछ।
नहीं, जो जो हैंड का ओरिजिनल ट्रेमर होता है वो एक पीरियोडिकल होता है, उसको सॉफ्टवेयर, कंप्यूटराइज सॉफ्टवेयर उसको रिकॉग्नाइज कर लेता है, कंप्यूटर उसमें है वो उसको रिकॉग्नाइज कर लेता है।
हाँ, हाँ। Okay okay.
दूसरी बात है कि आप अपने मोशन को स्केल कर सकते हैं। जैसे मोशन स्केलिंग एक बहुत बड़ा उसमें प्रॉपर्टी है। जैसे अगर लैप्रोस्कोपी में अगर आपको टू मिलीमीटर मूवमेंट करना है तो आपको टू मिलीमीटर ही मूवमेंट करना होगा, लेकिन रोबोट में आप मोशन स्केलिंग आप अल्ट्रा फाइन कर सकते हैं।
Okay okay.
तो अगर आप वन सेंटीमीटर मूवमेंट करेंगे तब भी इनसाइड टू मिलीमीटर मूवमेंट होगा। फाइव टाइम वो प्रिसाइज हो गया।
क्योंकि उसमें ऑलरेडी वो फीड किया जा चुका है कि टू मिलीमीटर से ही होगा।
फीड है कि हम तुमको देंगे क्रूड मूवमेंट, तुम उसको रिफाइन कर दो, तो आपके क्रूड मूवमेंट को वो इनसाइड रिफाइन करके दे रहा है, तो उससे प्रिसीजन बढ़ जाता है।
हाँ हाँ। हम्म। हम्म हम्म।
तीसरी बात है कि थ्री डायमेंशनल दिखता है। जब आप कंसोल में देखते हैं तो it is just like seeing by naked eye.
हम्म।
जैसे अगर आप थ्री डी टीवी देखते हैं तो कैसे दिखता है, कुछ चीज़ नज़दीक कुछ उसी तरह से गॉल ब्लैडर, लीवर, हर एक चीज़ थ्री डायमेंशनल में दिखेगा।
जी। जैसे बिल्कुल नज़दीक आ गया आपके। अच्छा, ओके ओके।
तो आपका, क्योंकि आप देखते हैं कंसोल में तो वो थ्री डी कंसोल होता है, तो आपका प्रिसीजन बढ़ जाएगा क्योंकि आपका डेप्थ परसेप्शन अच्छा होगा।
हाँ। या राइट।
और दूसरी बात यह है कि चूँकि आप में एर्गोनॉमिकली फैटिग कम है, आप बैठ के काम कर रहे हैं, तो आप, हाँ, तो आप, आपका फैटिग अगर आपका कम होगा तो आप सर्जरी ज़्यादा स्मूथ करेंगे।
हाँ, जैसे सर ने बताया। और अच्छे से परफॉर्म कर पाएंगे। हाँ।
जैसे कोई अगर आपको खड़ा होके हाथ में लिखने के लिए दे और कोई बैठ के डेस्क पे लिखने के लिए दे तो आप अच्छा से लिख सकते हैं, तो एर्गोनॉमिक्स इम्प्रूव हो जाता है।
या बैठ के दे। जी जी जी। डॉक्टर चौहान, आपसे भी जानना चाहेंगे, कब तक ये रोबोटिक टेक्नोलॉजी पूरी तरह से इंडिया में आने के चांसेस आप समझते हैं, कब तक ये पूरी तरह से एक्सेप्ट किया जा, जाएगा इंडिया की तरफ से?
देखिए, धीरे धीरे एक्सेप्टेंस बढ़ रहा है। जो अभी जो लिमिटिंग फैक्टर है वो सिर्फ कॉस्ट है। जैसे डॉक्टर साहब ने बताया कि आने वाले टाइम में और भी कंपनीज अपना रोबोट लेके आ जाएंगी तो कॉस्ट कम हो जाएगी। इसके अलावा मैं एक चीज़ और ऐड यहाँ पे करना चाहता हूँ कि रोबोटिक सर्जरी से टेली सर्जरी भी पॉसिबल है।
अच्छा, टेली सर्जरी।
टेली सर्जरी का मतलब ये है कि सर्जन जो इंडिया में बैठा हुआ है, पेशेंट हो सकता है किसी फॉरेन कंट्री में हो, वो यहीं से इंटरनेट के थ्रू कमांड देके उसका ऑपरेशन कर सकता है।
अरे वाह। हम्म।
तो ये एक बहुत बड़ी एडवांटेज है। तो ये टेली सर्जरी ऑलरेडी जो है 2001 के अंदर सर्जन जो बैठे थे वो न्यूयॉर्क में बैठे थे और पेशेंट स्ट्रासबर्ग फ्रांस में था। तो इतनी ट्रांस अटलांटिक सर्जरी उन्होंने करी।
हाँ हाँ।
तो ये भी एक रोबोटिक का एक बहुत बड़ा एडवांटेज है। तो इसकी कुछ लिमिटेशंस हैं, बट साइंटिस्ट उनके ऊपर काम कर रहे हैं, पर आने वाले टाइम में ये भी पॉसिबल हो जाएगा।
तो ये जो हमने एडवांसमेंट की बात की रोबोटिक टेक्नोलॉजी की, ये तो बहुत ही बढ़िया टेक्नोलॉजी है जिससे पूरी तरह से अगर हम सक्सेस रेट की भी बात करें तो वो काफ़ी ज़्यादा होता होगा अगर नॉर्मल लेप्रोस्कोपिक सर्जरी की भी बात करते हैं।
हाँ, काफ़ी ज़्यादा है। और दूसरी बात, उसमें आप टेली सर्जरी से तो आ, कोई भी पेशेंट कहीं भी हो वो किसी भी सर्जन को ऑप्ट कर सकता है।
पर पूरी तरह से स्किल्ड होना is very very important once again.
हाँ, नहीं, अगर आप चाहते हैं स्किल्ड सर्जन, जैसे सपोज़ आप चाहते हैं हमसे करवाना ऑपरेशन और पेशेंट अगर अफ्रीका में है तो यहाँ बैठ के भी उसका ऑपरेशन हो सकता है।
हाँ। हाँ जी। तो यहाँ बैठ के भी उसका ऑपरेशन हो सकता है। अरे वाह।
तो अगर कोई लेप्रोस्कोपी करता है तो he has to be physically present.
अब वो यहाँ वहाँ से अफ्रीका जाएगा, फिर एक दिन ऑपरेशन करेगा, फिर आएगा, तीन दिन वो अपना बर्बाद नहीं करना चाहेगा।
हाँ।
लेकिन यहाँ बैठे बैठे पंद्रह मिनट के अंदर में वो सर्जरी कर सकता है अफ्रीका में।
और हम तो कहेंगे कि बर्बाद ना करने की बात भी अगर की जाए तो टाइम सेविंग इसमें कितना है? लाइक अगर किसी पेशेंट को इमीडिएट ज़रूरत है किसी सर्जरी की तो उसी वक्त हो सकती है, उसे टाइम का मोहताज होने की ज़रूरत नहीं है।
हाँ उसी वक्त हो सकती है। हाँ, और वो it will be possible to do globalization of surgery.
या
आप पूरे वर्ल्ड के किसी भी सर्जन को चूज़ कर सकते हैं।
हाँ, वो भी आपने वहीं पर ही बैठ
अब हाँ, अगर अब जैसे दिल्ली में बैठे हुए आप अमेरिकन सर्जन को नहीं चूज़ कर सकते हैं।
हम्म, हम्म।
अगर चूज़ करना होगा तो काफ़ी एक्सपेंसिव हो जाएगा, क्योंकि वो अपना सारा काम छोड़ के इंडिया आके ऑपरेशन करके फिर वापस जाए, दैट इज़ नॉट पॉसिबल, कम हो जाती है।
हाँ, इसकी पॉसिबिलिटी भी कम हो जाती है।
और और रोबोटिक में कोई दिक्कत नहीं है, वो बिना आए हुए ऑपरेशन कर देगा।
हम्म, हम्म,
दूसरी बात यह है कि जो छोटे छोटे जगह हैं वहाँ भी एडवांस सर्जरी पॉसिबल हो जाएगी।
अच्छा।
जैसे विलेज लेवल पे, ब्लॉक लेवल पे एडवांस सर्जरी पॉसिबल हो जाएगी रोबोट के चलते।
हाँ, पर आपको लगता है कि जो हमारे देश का रूरल इंडिया है वो इसे अफोर्ड कर पाएगा?
करेगा ही, आज नहीं तो कल करना ही होगा, क्योंकि once the technology is there it has to rule out the universe. अभी आप कभी सोच सकते थे आज से 20 साल पहले कि गांव का एक मजदूर के पास मोबाइल फ़ोन होगा?
बिल्कुल नहीं।
<laughs> और अभी सबसे ज़्यादा मोबाइल वही यूज़ कर रहा है।
जी, जी।
वो जानता है व्हाट्सएप कैसे करना है और वो खेत में भी काम करता रहता है तो उसका म्यूजिक बजता रहता है।
और हम तो ये कहेंगे सरकार का भी पूरा साथ रहता है इसमें और देश की जो रूरल पॉपुलेशन है उसको आगे बढ़ाने का हमेशा वो सोचते रहते हैं, उनकी अफोर्डेबिलिटी का भी वो ख्याल रखते हैं और तभी हम कहेंगे कि धीरे-धीरे करके टेक्नोलॉजी को भी एडवांस किया जा रहा है पूरी तरह से।
हाँ, एक्चुअली अगर ऐसे देखा जाए तो technology technology itself doesn't have a cost, it is up to us what cost we want for that technology.
yes Yes, बिल्कुल सही कहा।
क्योंकि टेक्नोलॉजी तो लोहा है, तार है, वो हम पे डिपेंड करता है हम कितना मा, मांग लें इसका।
हाँ, हाँ,
अगर केवल मेरे पास है तो इसका कुछ भी हम मांग सकते हैं, अगर दस और लोगों के पास है तो फिर हमको उतना मिलेगा ही नहीं।
हम्म,
नॉर्मली जो भी सर्जरी आप लेप्रोस्कोपी पद्धति से करते हैं वो सब सर्जरीज आप जो है रोबोटिक से कर सकते हैं, पर जैसे कि हमने बताया इसमें प्रिसीजन बहुत ज़्यादा है और इसमें कॉस्ट बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व है, तो रूटीन सर्जरी के लिए लेप्रोस्कोपिक सर्जरी कराना ही ठीक है।
जी, हाँ जी।
पर जैसे रेडिकल प्रोस्टेटेक्टमी है, जैसे सर्जरी फॉर मॉर्बिड ओबेसिटी है, या जैसे सर्जरी फॉर कोलोरेक्टल है, इस कैंसर की सर्जरी है, तो उसमें सर्जरी का बहुत एडवांटेज है।
कैंसर है।
या टेली सर्जरी की बात की आपने।
टेली सर्जरी की बात है, जैसे हेड एंड नेक सर्जरी है, आजकल तो हेड एंड नेक सर्जरी जो इसमें लैरिंक्स की सर्जरी होती है वो भी इससे करते हैं। तो इस तरह की जो सर्जरीज हैं जो एडवांस्ड हैं और जिसमें आपका थ्री डी विजन होना और प्रिसीजन होना ज़्यादा ज़रूरी है, तो उनके लिए ज़्यादा अच्छी साबित होगी।
अब जैसे सर्जरी सेम है, जैसे ओपन पहले होता था तो ओपन से एडवांस हुआ लैप्रोस्कोपी, अब इससे एडवांस हुआ रोबोटिक्स।
अब
तो इसमें सर्जरी वही होती है लेकिन प्रिसीजन ज़्यादा बढ़ जाता है।
तो आने वाले वक्त में इससे भी कुछ एडवांस सर्जरी होंगी?
हाँ, इससे भी एडवांस सर्जरी होगी जो कि जो कि बायोमोलिकुलर एक्चुएटर और नैनो सर्जरी बोलते हैं उसमें।
हम्म। हम्म।
उसमें क्या होगा कि छोटे से रोबोट को पेट के अंदर ड्रॉप कर दिया जाएगा और वो पेट के अंदर रोमिंग इंटरनल लोकोमोटर रोबोट बोलते हैं उसको, पेट के अंदर वो दौड़ेगा, जैसे चाइनीज़ टॉय रिमोट से पेट के अंदर रोड पे आप रिमोट से या ड्रोन आप रिमोट से चला सकते हैं, वैसे पेट के अंदर दौड़ेगा और वो पेट के अंदर ही ऑपरेशन करेगा और फिर वो एक ही छोटे से छेद से बाहर निकल जाएगा।
अच्छा। हम्म हम्म हम्म। हाँ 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 हाँ। हम्म हम्म। हाँ हाँ। Totally advance technology it would be.
हाँ, तो वो एक्चुअली ऑलरेडी पेटेंटेड हो चुका है, that is called biomolecular actuator, carbon nano tube and nano robotic surgery. तो वो ऑलरेडी पेटेंटेड है, scientist are working on that, but it will take at least twenty year to come.
हाँ। हम्म, काफ़ी वक्त लग जाएगा उसमें।
वो हाँ, अभी वो इनिशियल स्टेज में है। तो टेक्नोलॉजी तो बढ़ना ही बढ़ना है धीरे धीरे, नई नई टेक्नोलॉजी आ, आती रहती है।
और नई नई टेक्नोलॉजी आना बनता भी है।
तो let us hope for the best, but अभी के लिए robotic is the future, present also and future. Future why I am telling because India में अभी उसका प्रोग्रेस काफ़ी होना बनता है।
हाँ, बिकॉज़ अभी आपने कहा कि सिर्फ थर्टी अवेलेबल है, लेकिन
हाँ, थर्टी भी हमने थोड़ा ज़्यादा ही करके बोला है क्योंकि लास्ट डाटा जो छः महीने के पहले था वो ट्वेंटी फाइव था।
लेकिन अगर इतनी अच्छी है रोबोटिक सर्जरी जिस तरह से आप दोनों ने हमें बताया, तो हर अस्पताल का मैं कहूँगी उसको अडॉप्ट करना इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ना।
हाँ वो है, लेकिन रिटर्न नहीं है उसके इन्वेस्टमेंट में, क्योंकि फिफ्टीन सी आर इन्वेस्ट करने के बाद
हम्म। नहीं, लेकिन जैसे आपने कहा कि आगे चल के उसका कॉस्ट वन सी आर तक पहुंचने के चांसेस हैं, तब हो सकता है कि
तो प्रॉब्लम ये है कि हॉस्पिटल हॉस्पिटल इस, इसी इंतज़ार में ये लोग बैठे हुए
तब हो जाए।
बैठे हुए हैं।
बैठे हुए हैं
हैं।
Thank you so much.
कि कब कॉस्ट कम हो तो कब हम रोबोट शुरू करें।
हाँ, कि कब कॉस्ट कम हो तो हम खरीदें।
Ji, thank you so much doctor Mishra, doctor Chauhan, आप स्टूडियो में रहे। रोबोटिक सर्जरी के बारे में आपने इतना कुछ बताया हमें, कितनी एडवांस ही टेक्नोलॉजी है और किस तरह से इसका यूज़ हो रहा है और ये बढ़ता जा रहा है, सक्सेस रेट इसका बढ़ता जा रहा है और हम चाहते हैं कि जो अस्पताल है वो ज़्यादा से ज़्यादा इसको अफोर्ड कर पाए, जैसे इसका जो प्राइसिंग है, जो कॉस्टिंग है वो कम हो। बहुत बहुत शुक्रिया आपका यहाँ पर आने के लिए।
Thank you, thank you very much, thank you.
वैसे आप भी अपने शरीर से जुड़ी किसी भी समस्या के बारे में हमसे जान सकते हैं। आप अगर रोबोटिक टेक्नोलॉजी के बारे में, इस सर्जरी के बारे में जानना चाहते हैं, लेप्रोस्कोपिक सर्जरी के बारे में कोई सवाल करना चाहते हैं, ज़रूर कर सकते हैं। स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स पे कॉल कीजिए जो आपकी टीवी स्क्रीन पर हैं। इनफैक्ट आप प्रोग्राम खत्म होने के बाद भी अपने सवाल हमसे पूछ सकते हैं इन्हीं नंबर्स पे कॉल करके। साथ साथ मेल्स के जरिए भी आप अपने सवाल हम तक पहुँचा सकते हैं। मेल आईडी भी आपकी टीवी स्क्रीन पर है। फिलहाल हमारी खास पेशकश डॉक्टर स्टॉक में इतना ही। एक बार फिर हाजिर होंगे, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। आप अपना, अपने परिवार वालों का बहुत अच्छे से ध्यान रखिए। बी हेल्दी, बी सेफ। नमस्कार।